40 साल की उम्र में स्किन अपनी टाइटनेस छोड़ने लगती है। इंसान का शरीर हर साल एक लगभग एक प्रतिशत collagen खोने लगता है। डाइट में पांच collagen युक्त फूड शामिल कर सकते हैं। Add rich collagen foods in diet. हर व्यक्ति चाहता है कि वो फिट, खूबसूरत और जवां दिखे, लेकिन बढ़ती उम्र को रोक पाना किसी के हाथ में नहीं है। उम्र बढ़ने के साथ साथ इंसान के शरीर में कई बदलाव देखने को मिलते हैं। जहां 40 साल की उम्र में स्किन अपनी टाइटनेस छोड़ने लगती है, वहीं इंसान का शरीर हर साल एक लगभग एक प्रतिशत collagen खोने लगता है। collagen शरीर में खुद बनने वाला प्रोटीन है, जिसमें हाइड्रोक्सीप्रोलाइन, ग्लाइसिन, लाइसिन, प्रोलाइन और आर्जेनिन नामक अमीनो एसिड पर्याप्त मात्रा में पाए जाते हैं। इन तत्वों की पूर्ति के लिए आप अपनी डाइट में पांच तरह के collagen युक्त फूड शामिल कर सकते हैं। वन, ब्रोकली। ब्रोकली में पर्याप्त मात्रा में विटामिन सी पाया जाता है। इसे आप अपने खाने में शामिल कर collagen निर्माण की जरूरत को पूरी कर सकते हैं। शरीर में collagen निर्माण के लिए विटामिन सी की जरूरत होती है, जिसका एक अच्छा स्रोत ब्रोकली भी है। एक कप पक्की या कच्ची ब्रोकली आपको पूरे दिन के लिए पर्याप्त विटामिन सी प्रदान करता है। एलोवेरा। सनबर्न से निपटने के लिए एलोवेरा जेल लगाना फायदेमंद होता है, लेकिन एलोवेरा का सेवन हमारी त्वचा के लिए बहुत फायदेमंद है। एक रिसर्च में पाया गया कि एलो की कम खुराक से त्वचा की डर्मिस परत में collagen की मात्रा बढ़ जाती है। इस रिसर्च के अनुसार 40 माइक्रोग्राम एलोवेरा के सेवन से स्किन बैरियर फंक्शन, मॉइस्चर और स्किन में इलास्टिसिटी बढ़ाने में मदद मिलती है। बेरीज। आप अपनी पसंद के अनुसार कोई भी बेरी अपनी डाइट में शामिल कर सकते हैं। इन ब्लूबेरी, रास्पबेरी, स्ट्रॉबेरी और ब्लैकबेरी में पर्याप्त मात्रा में विटामिन सी मौजूद होता है। इसके सेवन से शरीर में collagen का स्तर बढ़ता है। विटामिन सी एक ऐसा विटामिन है जिसे हमें अपनी डाइट में मुख्य रूप से शामिल करना चाहिए, क्योंकि ये प्राकृतिक रूप से हमारे शरीर में नहीं बनता। फोर, ऑर्गन मीट। collagen प्राकृतिक रूप से पशुओं के अंगों जैसे लिवर, हार्ट, ब्रेन और किडनी में पाया जाता है। अगर आपको इन्हें अपनी डाइट में शामिल नहीं करना है तो आप इनकी स्किन, बोन और लिगामेंट का सेवन कर शरीर में collagen की मात्रा बढ़ा सकते हैं। चिकन। अगर आप अपनी डाइट में चिकन शामिल करते हैं तो ये आपकी स्किन में इलास्टिसिटी बढ़ती है, साथ ही रिंकल्स और फाइन लाइंस से भी छुटकारा मिलता है। यही थे कुछ फाइव फूड्स जो आपको खाने से आपकी कॉलेजों की मात्रा आपकी बॉडी पर बढ़ाएंगे। धन्यवाद, मिलते हैं अपनी अगली वीडियो पर।